Jeevan Jyoti biology channel में मैं आप सबका स्वागत करती हूँ। आज कुछ क्वेश्चन, ऐसे नए क्वेश्चन जो टिश्यू चैप्टर से रिलेटेड हैं, तो शुरू करते हैं। देखिए फटाफट टिश्यू हो गया चैप्टर। अप्रोच आज डिफरेंट है। एनसीईआरटी की बुक से ये क्वेश्चन लिए गए हैं, Diagram भी वहीं से क्लिक किए गए हैं और वो जो बोर्ड को फॉलो कर रहा है cbse बोर्ड हो गया। दोनों का सिलेबस अगर कंपेयर कर लें, यानी cbse को अगर हम icse से कंपेयर कर लें तो चैप्टर के कंटेंट में कोई वेरिएशन नहीं है, केवल थोड़े बहुत Diagram बेस्ड क्वेश्चन इसमें cbse बोर्ड में एक्सेस हैं। आइए कंटिन्यू करते हैं। कहाँ जा रहे हैं हम? टिश्यू की बात कर रहे हैं, ठीक है। और आपकी बुक में यानी एनसीईआरटी की बुक में इस चैप्टर का नंबर हो गया चैप्टर सिक्स। तो शुरू करते हैं। क्या कह रहे हैं वो आपसे? कह रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर वन सेज, ये आगे, how the muscle cells ensure movement. तो मसल सेल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है और रिलैक्सेशन होता है। तो आपको क्या लिखना है? आंसर लिखना है due to, due to contractile protein. ये लिख लिया हमने, ये हो गया कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन, यानी इसके पास कुछ ऐसी प्रोटीन्स पाई जाती हैं जिनमें कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की क्षमता होती है। P R O T E I N, ये हो गया answer, due to contractile protein. Question second क्या कह रहा है? कह रहा है what is differentiation of tissue. Tissue का डिफरेंशिएशन क्या है? आंसर क्या बोलेंगे? बोलेंगे जो TISSUES डेवलप होते हैं ये actually differentiation of tissue on the basis of function होता है। तो जो कुछ भी हम लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल इस वाले पार्ट को ऐसे कर लेते हैं और इसको लेके नीचे आते हैं। फॉर एग्जांपल अगर किसी plant में मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है, है ना, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, तो उस मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में सारे TISSUES को डिफ्रेंशिएट करके नए बनाने की क्षमता है। यानी वो अगर कोई फूड स्टोरेज वाला टिश्यू बनाना है तो पैरेन्काइमा में कन्वर्ट होगा, ये लिखा हमने। अगर उसको मैकेनिकल सपोर्ट देना है तो हो सकता है वो कॉलेनकाइमा या स्क्लेरेनकाइमा में कन्वर्ट हो जाए, तो ये क्लोरेनकाइमा लिखा या स्क्लेरेनकाइमा लिखा। तो आंसर कैसे लिखेंगे? ऐसे तो आंसर लिखेंगे नहीं, ये तो समझने के लिए हो गया। आंसर लिखेंगे on the basis of different types of function tissues are differentiated, this is called differentiation of tissue, right. अच्छा, अब, अब वो कह रहे हैं आपसे कि इसको क्लियर कर लेते हैं, हमें स्पेस चाहिए। थर्ड में कह रहे हैं डिफाइन क्लोरेनकाइमा। आप देख पा रहे हैं जहां भी वर्ड क्लोरन आ जाए ना, आप समझ जाइए कि ये क्लोरोप्लास्ट की बात कर रहे हैं, यानी क्लोरेनकाइमा एक तरीके का पैरेन्काइमा है। कैसा पैरेन्काइमा देखते हैं, कैसा पैरेन्काइमा है।
ऐसा पैरेन्काइमा मोस्टली लिविंग टिश्यू है, मोस्टली क्या है ही लिविंग टिश्यू। तो चलते हैं पैरेन्काइमा पहले बना लेते हैं। ये आ गए हम क्लोरेनकाइमा पे और इसको पहले पैरेन्काइमा सिंपल बनाते हैं, ऐसे ऐसे ऐसे। कैसे पहचानते हैं कि पैरेन्काइमा है? क्योंकि बीच में यहाँ पे देखिए ये एयर गैप आ गया है, है ना। एक और सेल अगर यहाँ बना दे तो बहुत क्लियर दिखाई पड़ेगा, ये एयर गैप आ गया। इसको हम लोग कहते हैं इंटर सेल्यूलर स्पेस। ये हो गया इंटर सेलुलर स्पेस, राइट। अब अगर ये क्लोरेनकाइमा है तो इसमें वैक्यूल के साथ साथ क्लोरोप्लास्ट भी पाया जाएगा। तो डिफाइन क्लोरेनकाइमा कैसे लिखेंगे? A parenchyma tissue which contains chloroplast is called chlorenchyma. Next आइए कह रहे हैं husk of the coconut is made up of what kind of tissue? Answer is very simple, this is sclerenchyma. तो इस फोर्थ वाले पार्ट का आंसर ये लिखा S C L E R E N C H Y M A, ये हो गया sclerenchyma. What is lignin? Lignin is there, lignin कहाँ होता है? सेकेंडरी वॉल में, S E C O N D A R Y, secondary wall. और से वॉल वर्ड यूज किया है तो ये कहाँ होगा? plant सेल में। सिंपल, कहाँ है ये? plant सेल में। जल्दी से बना के देख लेते हैं। एक ऐसी plant सेल बनाई तो अगर ये प्राइमरी वॉल है, पी एम लिखा हमने, तो जो सेकेंडरी वॉल है ना वो इसके ऐसे करके ऐसे करके ऐसे एक लेयर और बना लीजिए ऐसे, ये अंदर की तरफ ऐसे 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 ऐसे, ये हो गई हमारी सेकेंडरी वॉल। और सेकेंडरी वॉल लिग्निन की बनी होती है। वो पूछ रहे हैं लिग्निन क्या है, तो just write down that lignin is a carbohydrate. ये कार्बोहाइड्रेट है और साथ में इसका कहाँ इस्तेमाल हो रहा है? सेकेंडरी वॉल को बनाने में। कह रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएं, why are epidermis of some plants living in dry place, dry place is thicker. क्या लिखेंगे? Very simple answer, to avoid evaporative loss of water. हमें इवेपोरेटिव वाटर के लॉस को बचाना है, यानी हमें ट्रांसपिरेशन कम करना है। तो अब हम इस आंसर पर आ गए हैं, इसलिए इसको लिख लेते हैं। ये कह रहे हैं ये ये ये, यानी हमें क्या करना है? To reduce, R E D U C E, transpiration. पानी कम है वहाँ पर, इसलिए हमें उसको उड़ने से बचाना है। नेक्स्ट चलते हैं, कह रहे हैं where we can find stomata, simple leaves.
कहाँ पाए जाते हैं? लीव्स में। अगर डाइकॉट है तो लोअर सरफेस में और मोनोकॉट है तो दोनों अपर एंड लोअर दोनों में। अब इस समय हम एट्थ पे आ गए। Which part of the older plant contain the chemical suberin? ठीक है, आंसर लिखते हैं कॉर्क। जब सेकेंडरी ग्रोथ होती है तो कॉर्क बनता है और जब कॉर्क बनता है तो उसको उसमें सुबेरिन पाया जाता है, कंपाउंड है सुबेरिन। अगला चलते हैं, कह रहे क्या है, where we can find the basement membrane. Basement membrane के लिए आंसर लिखते हैं, देखिए क्या है basement membrane. Basement, basement membrane is present just below the epiderm, uh, epithelial cells, not epidermis, right? I am correcting myself. चलिए थोड़ा सा स्पेस चाहिए तो स्पेस बना लिया जाए। क्या कह रहे हैं आपसे? कह रहे हैं कि बेसमेंट मेम्ब्रेन कहाँ पाई जाती है, है ना, तो it is present just below, just below epithelial, epithelial tissue, है ना। किसी भी, किसी भी जैसे स्किन है तो स्किन के नीचे पाई जाएगी। क्यों पाई जाती है बेसमेंट मेम्ब्रेन? ये एक टिश्यू को दूसरे टिश्यू से सेपरेट करती है, यानी अगर यहाँ पे एपिथेलियल टिश्यू है और नीचे की तरफ कनेक्टिव टिश्यू है, ये लगा लिया हमने, यहाँ कनेक्टिव टिश्यू है तो बेसमेंट मेम्ब्रेन बीच में पाई जाएगी। ये हो गई बेसमेंट मेम्ब्रेन, बी एम लगा लिया हमने। नेक्स्ट चलते हैं, क्या बात कर रहे हैं वो हमसे कह रहे हैं कि what compounds do the bone heart matrix contain. क्या होगा मैट्रिक्स यहाँ पे कंटेन करने के लिए हार्ट में? देखते हैं यहाँ पे इसके पास calcium and phosphorus, P H O S P H O R U S, calcium और फास्फोरस के कंपाउंड पाए जाएँगे। फिर क्या कह रहे हैं इलेवेंथ वाले में, कह रहे हैं give two example of involuntary muscles. इस इलेवेंथ वाले क्वेश्चन को लेकर आ रहे हैं। एक आएगा unstriated, unstriated, S T R I A T E D, unstriated muscular fibre, यानी M U S C L E S. शक्ल पहचाने, स्पिंडल शेप्ड होता है ये, बीच में एक न्यूक्लियस होता है। ये मोस्टली सा-, सारे इंटरनल ऑर्गन्स में पाया जा रहा है। दूसरा क्या एग्जाम्पल होगा? एक तो ये हो गया, दूसरा क्या होगा? दूसरा एग्जाम्पल हो जाएगा cardiac muscle, C A R D I A C, cardiac muscles, M U S C L E S. दोनों ही इनवॉलेंट्री हैं। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। चलिए फिर स्पेस चाहिए हम लोगों को, ये आ गए इधर। चलिए नेक्स्ट क्या कह रहा है? नेक्स्ट कह रहे हैं कि what does a single cell perform the amoeba all life activities. जितनी लाइफ एक्टिविटीज़ हैं सब परफॉर्म करेगा। यहीं से तो जीवन शुरू हो रहा है, ऑल लाइफ एक्टिविटीज़।
ये हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट कह रहा है if blood flow get stop suddenly what happen to us. अरे भाई फूड का ट्रांसलोकेशन नहीं होगा, हॉर्मोन्स का ट्रांसलोकेशन नहीं होगा, हॉर्मोन्स ट्रांसलोकेट नहीं होगा, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स का ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा। तो ये हो गया excretory products, P R O D U C T S. फिर आइए what is tissue, give an example. Tissue the group of cells, कोई एक एग्जाम्पल दे दीजिए। प्लांट में देना है पैरेन्काइमा दे दीजिए, एनिमल में देना है एपिथेलियल दे दीजिए, काम खत्म। फिर कह रहे हैं write short note on aerenchyma. अब इस एरेनकाइमा को निकाल के बाहर लेके आते हैं। कैसा एरेनकाइमा? एरेनकाइमा में क्या कर रहे हैं कि जो पैरेन्काइमेटस टिश्यू है, है ना, पैरेन्काइमा को बनाने के लिए टिश्यू बनाने, ऐसे उसको इस तरीके से बनाया जा रहा है कि बीच में वो एयर को ट्रैप करे, ये एयर है, यहाँ इसको ट्रैप करे, इसको ट्रैप करे, ठीक। एयर को ट्रैप करने से क्या होगा कि वो बाउंसिंग देगा नेचर, यानी जितने हाइड्रोफाइट्स होते हैं जो पानी के अंदर पाए जाते हैं वो सारे प्लांट्स के पास एरेनकाइमा पाया जाता है। अब चलिए फिर चलते हैं, मेरे ख्याल से एरेनकाइमा आपने कर लिया होगा, बना लिया होगा, समझ लिया होगा। आगे चलते हैं। फिर कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि एक सेकेंड ये ले लिया हमने, कह रहे हैं आपसे कि, अ, इस पार्ट में है what is the importance of waxy covering on the aerial part of plant. तो जो वैक्सिंग कवरिंग है ना, उस वैक्सिंग, वैक्स कवरिंग को हम लोग C U T I C L E कहते हैं। अब उसका क्या कह रहे हैं, ये एरियल पार्ट माने ये स्टेम पे भी होगा प्लांट के, एरियल माने हवा में पाया जाने वाला, और ये लीव्स में भी होगा, यानी ये लीव्स के ऊपर भी है, उस स्टेम पे भी है। तो इम्पोर्टेंस पूछा है ना, तो इम्पोर्टेंस क्या हो जाएगा, टू प्रोटेक्ट। पहला काम तो ये है कि ये वो प्रोटेक्ट करेगा। दूसरा to reduce transpiration, to reduce transpiration, transpiration, R A T I O N. फिर कह रहे हैं why stomata is important for gaseous exchange, simple. Write the importance of epidermal cells of the root, right? Epidermal cells of root gives root hair, ये रूट हेयर देते हैं और रूट हेयर वाटर का एब्जॉर्प्शन करना है। तो आपको क्या बताना है इंपॉर्टेंस। पहला है कि ये प्रोटेक्शन करेगा, दूसरा ये रूट हेयर देगा, रूट हेयर देगा जो वाटर के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करेगा। फिर आइए कह रहे हैं कुछ छूटा हमसे, एर्थ छूट रहा है, कह रहे हैं differentiate between ligament and tendon. अच्छा तो याद कर लें आप, ligaments connect bone to bone, B B लिख रही हूँ मैं, एक बोन को दूसरे बोन से कनेक्ट करता है। Tendon connects muscles to bone, मसल्स टू बोन, उल्टा नहीं लिखेंगे, पहले मसल्स लिखेंगे फिर बोन लिखेंगे। ये तो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर हाल में एग्जाम में पूछा ही जाना है। फिर कह रहे हैं write short note on cart-, cartilage. Cartilage एक नॉन पोरस टिश्यू है और कनेक्टिव टिश्यू है, और, उम, ये हमने लिख लिया नॉन पोरस टिश्यू। जरा हम बात कर लें इसमें या कार्टिलेज की, ये है ना, तो कनेक्टिव टिश्यू है, सपोर्टिव टिश्यू है, दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा नॉन पोरस है और इसके पास ब्लड सप्लाई और नर्व सप्लाई नहीं है कार्टिलेज के पास। कहाँ कहाँ पाया जाता है? ईयर में, लॉन्ग बोन्स के हेड पे पाया जाता है, यानी कंसीडर करिए कि ऐसे एक लॉन्ग बोन, बोन बनी हुई है यूँ, है ना, तो इसके हेड पे कार्टिलेज पाया जाएगा, यानी ये ऐसे प्रेजेंट होगा, पैडिंग का काम करता है, ये है कार्टिलेज। और कहाँ है? ईयर लोब प्रेजेंट है, यूँ ईयर लोब ऐसे, राइट। तो ईयर लोब में यहाँ पे जो अंदर की तरफ सपोर्टिव टिश्यू है उसको हम कार्टिलेज के नाम से जानते हैं। चलिए अगला देखिए, सारे क्वेश्चन cbse के बुक में दिए हुए हैं, एक भी क्वेश्चन मैंने इधर उधर से नहीं लिया। अगला चलते हैं, क्या आपसे कह रहे हैं, कह रहे हैं कि differentiate between areolar and adipose tissue. Adipose tissue के पास फैट सेल्स होते हैं, ये फैट सेल्स कंटेन करता है, पर है कनेक्टिव टिश्यू, इस बात को याद रखेंगे, कनेक्टिव टिश्यू है, कनेक्टिव टिश्यू, राइट, ये हो गया। और जो एरियोलर टिश्यू है ना, ये पैकिंग टिश्यू होता है, पर है कनेक्टिव टिश्यू, तो मिल गया हमें डिफरेंस। ये पैकिंग टिश्यू है, रिच इन फाइबर्स है, और ये एडिपोज टिश्यू, फैट टिश्यू, ये स्किन को फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा है, ये टेम्परेचर मेंटेन करने में हेल्प कर रहा है। ये कौन? एडिपोज, एडिपोज टिश्यू, ये एडिपोज टिश्यू जिसके पास फैट सेल्स हैं, वो, अ, फूड स्टोर कर रहा है, बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन कर रहा है, बॉडी स्किन को टोनोसिटी दे रहा है, फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा है। फिर कह रहे हैं how multicellular organ show division of labour. Division of labour का मतलब होता है अलग-अलग टिश्यू को अलग-अलग तरीके का काम दिया हुआ है, ठीक है। तो क्या आंसर लिखेंगे, सीधा लिख लेते हैं सीधा सा आंसर, थोड़ा ऊपर लेके चलते हैं कि नेक्स्ट टाइम हमें ना हटाना पड़े, थोड़ा थोड़ी देर तक, इस समय हम लोग यहाँ हैं। तो डिवीज़न ऑफ लेबर क्यों है कि टिश्यू डिफ्रेंसिएशन है, यहाँ पे टिश्यू डिफरेंट है, D I double F E R E N T. आपको क्या लिखना है, इन मल्टी सेलुलर ऑर्गन्स और in how multi cellular organs show division of labour. तो multi cellular organs are having different tissue for performing different function, so it shows division of labor. फिर कह रहे हैं differentiate between the plant and animal tissue. तो ऐसा क्वेश्चन मोस्टली नहीं पूछा जाने वाला है क्योंकि एक बहुत लॉन्ग क्वेश्चन है, ऐसा तीन नंबर का थ्री मार्कर ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा। ये एक्टिविटी एक cbse की बुक में दिया हुआ है। क्या किया है cbse के बुक में उन्होंने लिखा है jar one jar two. Question bank में उन्होंने क्या कर दिया, जार ए jar B. Simple, कुछ नहीं, एक्टिविटी दी है। क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं जार वन में पानी फिल करिए, ये वाटर फिल कर दिया हमने यहाँ पे, और एक अनियन के बल्ब को उसमें डिप कर दीजिए। अच्छा, अब इस पिक्चर Diagram में शायद आपको बहुत क्लियर नहीं दिख रहा तो मैं अलग से बना देती हूँ। यहाँ पे शायद ब्लू से बिना दिखाई पड़े। यहाँ पे देखिए इसमें ना रूट्स निकलने लग गई हैं, ये निकल रही हैं रूट्स, ठीक है, ये रूट्स निकल रही हैं। ये मेरे ख्याल से रेड ही ज़्यादा क्लियर था क्या, ये देखें आप, ये ये रूट्स निकल रही हैं, ये निकल रही है रूट, और यहाँ भी निकल रही है रूट, ठीक है। अब वो कह रहे हैं कि अगर इस किसी एक जार में रूट के टिप को काट दे तो आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। सिंपल सी बात है कि हमने दो जार लिए हुए हैं और दोनों के ऊपर अनियन रखा हुआ है और ऐसे रखा है कि अनियन का जो ये स्टेम वाला पार्ट है, ये पार्ट इसका स्टेम कहलाता है अनियन का, है ना, तभी तो यहाँ से रूट्स निकल रही हैं, एडवेंटिशियस रूट्स हैं। उसको ऐसा रखा है कि वो पानी में डिप कर जाए। कह रहे हैं what type of the activity does the picture shows. Picture is showing you the growth of root, यानी एपिकल मेरिस्टेम को दिखा रहे हैं यहाँ पे। क्या हो जाएगा, ये एपिकल मेरिस्टेम दिखा रहे हैं, growth of root in downward direction. क्या do the roots continue grow if we cut the tip of the roots? No, अगर टिप काट देंगे तो नहीं। क्यों? क्योंकि एपिकल मेरिस्टेम कट जाएगा ना। एपिक अगर कोई रूट नीचे की तरफ जा रही है, ऐसे जा रही है, तो एपिकल मेरिस्टेम तो यहाँ है। मेरिस्टेम ही बार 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 डिवाइड हो रही है, नए सेल्स बना रही है। जब नए सेल्स बनेंगे ही नहीं तो ग्रोथ होगी कैसे? तो जब ऊपर के टिप काट देंगे तो no. Why would the tip why tip stop growing with the jar B after the cut cut them, यानी यानी रूट को ये यहाँ से कट कर देंगे, यहाँ से कट कर दे रहे हैं, हटा दे रहे हैं, इनकी स्लाइसिंग कर दी, प्रूनिंग कर दी। तो कह रहे हैं क्यों ग्रोथ कम हो गई? As as apical meristem meristem is removed, हटा दिया, R E M O V E D. अच्छा, अगला ये what are the characteristic of meristematic tissue, यहाँ लिखना है आपको। एक मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं उसका न्यूक्लियस का साइज बड़ा होता है, ठीक है, एक पॉइंट हो गया। साइटोप्लाज्म डेंस होता है, दूसरा पॉइंट हो गया। फूड रिच होता है, तीसरा पॉइंट हो गया। इंटरसेलुलर गैप ऑलमोस्ट नहीं होते हैं, सेल्स का साइज छोटा, न्यूक्लियस का साइज बड़ा होता है, और वैक्यूल ऑलमोस्ट एब्सेंट होते हैं। बस कहानी खत्म। यही मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, छोटे छोटे सेंटेंस लिखे, ढेर सारे नंबर लीजिए। फिर नेक्स्ट कह रहे हैं ये, फिर क्वेश्चन फाइव आ गया, कोई बात नहीं, प्रिंटिंग एरर होगा। How will you prepare a thin slice of a plant stem to observe under the microscope. फिलहाल इस वीडियो में इसको कट कर देती हूँ, नेक्स्ट टाइम इस क्वेश्चन को फिर कभी किसी दूसरी वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। कह रहे हैं briefly describe about the parenchyma tissue. बहुत सिंपल है, पैरेन्काइमा टिश्यू में क्या होगा, सेल्स ऑलमोस्ट सर्कुलर होंगे, बीच में देखिए यहाँ गैप पाया जाएगा, ऊपर बना के दिखाया है मैंने। तो क्या लिखेंगे, ये न्यूक्लियस बना दिया, एक बड़ा सा वैक्यूल बना दीजिए ये। तो समझने के लिए इसको हमने लिख लेना है vacuole, V A C U O L E, इसको लिख देना न्यूक्लियस, एन यू लिख के काम चला ले रहे हैं। और इसको हम लिखेंगे इंटरसेलुलर स्पेस, ये हो गया intercellular, C E double L U L A R S P A C E, है ना। अब इस कहानी को समझने का तरीका ये, हमें पैरेन्काइमा के हमें क्या बताने हैं, parenchyma tissue of plant briefly describe करना है ना, तीन नंबर में आ रहा है, ठीक, कोई बात नहीं। सबसे पहले हमें बनाना है, पहला पॉइंट बताना है कि ये लिविंग है, ये लिविंग है क्योंकि न्यूक्लियस प्रेजेंट है। दूसरा पॉइंट बताना है न्यूक्लियस प्रेजेंट है। तीसरा वाइट पॉइंट बताना है वैक्यूल प्रेजेंट है। चौथा पॉइंट बताना है इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट है। हो गया ब्रीफली एक्सप्लेन। आप बना पाए Diagram बनाएं, टाइम शॉर्ट पड़ रहा है वो भी ना बनाएं क्योंकि Diagram की डिमांड यहाँ क्वेश्चन में कर नहीं रहा है। अगर कर रहा होता तो या तो ऊपर कहीं लिखा होता इंस्ट्रक्शन में या Diagram में। फिर क्या कह रहे हैं, सेवेंथ क्वेश्चन को पूछ रहे हैं, कह रहे हैं लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू है तो ये ब्लड हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। फिर कह रहे हैं लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू में नाम पूछा, नाम लिख दिया। How many different types of cells are there, cells पूछा इन्होंने, तो आपको लिखना है आर बी सी, फिर क्या लिखना है डब्ल्यू बी सी, फिर क्या लिखना है platelets, P L A T E L E T S, लिख दिया हमने प्लेटलेट्स। फिर क्या कह रहे हैं what is the special name of its matrix, लिख दीजिए यहाँ पर ना कि इसका नाम प्लाज्मा है। सिंपल, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है यहाँ पे। आइए अगला क्या कह रहे हैं, what do you think voluntary muscles, अच्छा what do you think about the voluntary muscles होना चाहिए था, चलिए खैर कोई बात नहीं, लैंग्वेज पे नहीं जाते हम, अपनी बिल्कुल कंटेंट पे आते हैं। Voluntary muscles, skeletal muscles, striated muscles, all are the same. Yes they are same, ये सब सेम है। जो वॉलेंट्री है वही स्केलेटल है, जो स्केलेटल है वही स्ट्रिएटेड है, और स्ट्रिएटेड मसल्स का Diagram यहाँ पर आपकी बुक में यानी सलीना पब्लिकेशन में इस तरीके से बना हुआ है। ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं, लेबलिंग अगर ना हो तो लेबलिंग जाननी चाहिए। इस वाले पार्ट को हम लोग कहते हैं डार्क बैंड और इस वाले पार्ट को हम लोग कहते हैं लाइट बैंड, और इसको आप न्यूक्लियस लेबल कर लीजिए। सिंपल सा काम हो गया, ख़त्म। अच्छा, उसके बाद फिर कह रहे हैं इसमें है नाइन्थ पे, with the help of the diagram show how the nucleus, नहीं how the neuron look like. या न्यूरॉन ये पढ़ना था मुझे, ठीक है, बड़ा डेंस हो रहा है भाई, तो थोड़ा सा पिक्चर क्लियर कर लीजिए तो हमें न्यूरॉन दिखाई पड़ेगा। अब ये या तो ऐसे लिख दें जिस तरीके से पूछा है इन्होंने, या एक तरीका और है लिखने का, ये सीधे ये कह दें कि draw the diagram of neuron. तो आपको न्यूरॉन का Diagram मैं इससे पिछले जो वीडियो बनाई ना उसमें सिखा चुकी हूँ, लेकिन फिर भी एक रफ स्केच बना के दिखा देते हैं। ये हमने न्यूक्लियस बना लिया, नीजल्स ग्रैन्यूल बना लिया, डेंड्राइट्स बनाए और एक लंबा सा एक्सॉन बनाया, ऐसे यूँ यूँ, और उसके ऊपर माइलिन शीथ की कवरिंग बना दी। लेबलिंग करते समय आपको ध्यान रखना है, ये साइटॉन है, ये साइटॉन हो गया और ये एक्सॉन है, ये दो लेबलिंग तो मिली गई, एक और करिए, ये न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस हो गया। उसके बाद यहाँ डेंड्राइट्स निकाल दीजिए, डेंड्राइट्स बन गए, ये श्वान सेल्स है या माइलिन शीथ लिख दीजिए इसको, M Y E L I N, simple sheath लिख दें आप, S H E A T H कर दें या S H double E T कर दें, चलेगा। अच्छा, अब ये कह रहे हैं नेक्स्ट क्या कह रहे हैं, एक Diagram दिया है, फिर Diagram बेस्ड क्वेश्चन, बिल्कुल एकदम cbse की बुक का डिट्टो कॉपी यहाँ पर किया हुआ है। थोड़ा सा हमें स्पेस चाहिए तो इसको हटा लिया जाए। चलिए क्या करें, एक Diagram बना रखा है इन्होंने और कह रहे हैं आपसे कि इस Diagram को आइडेंटिफाई करिए, what type of the plant tissue are showing here. तो कह देते हैं मेरिस्टेमेटिक, यहाँ पे हम मेरिस्टेम दिखा रहे हैं, ये हमने कह दिया M E R I S T E M. फिर कह रहे हैं label the part A, A apical meristem हो गया, आप मेरिस्टेम लिखते रहिएगा। बी जो है इंटर कैलरी हो गया, I N T E R dash लगा लेते हैं, C A L A R Y, ये सी है, right, C A L A R Y. C क्या है, सी हो गया lateral meristem, L A T E R A L, lateral meristem, meristem को M E R I S T E M, और यहाँ हम इसका एग्जाम्पल क्या देंगे, कैम्बियम, ये हो गया इसका एग्जाम्पल। अच्छा, अगला एक क्वेश्चन यहाँ पे Diagram किसी और चीज़ का बना था, बट वो मैंने ऐसा ले लिया जो नाइन्थ के स्टैंडर्ड का हो, ठीक है। अब इस टिश्यू को हमें पहचानना है, ये टिश्यू है phloem, P H L O E M, किस टिश्यू की बात की जा रही है, इस टिश्यू की, राइट, यहाँ इसकी बात कर रहे हैं। अब फ्लोएम हमें पता है कि एक कॉम्प्लेक्स टिश्यू होता है, ऐसी पिक्चर आई हुई हो और वो पूछे कि पहचानिए, तो ये जहाँ पर न्यूक्लियस नहीं है, यहाँ पे न्यूक्लियस नहीं है ना, ये हो जाएगा सीव ट्यूब, तो S E I V E T U B E, ये लगा दिया सीव ट्यूब। सीव ट्यूब के बगल में हमेशा कंपेनियन सेल होता है, C O M P A N I O N, companion cell, sister cell भी कहते हैं इसको। अच्छा, अच्छा, बगल में यहाँ पे जो ये रेड कलर का बनाने की कोशिश की गई, ये इसको हम फ्लोएम पैरेन्काइमा कह सकते हैं। फ्लोएम को पी एच लिख लिया और parenchyma P A R E N C H Y M A, ठीक है। और ये जो लंबे लंबे रेड कलर के ये दादा नुमा टाइप सेल बने हैं ना, जिनमें सेकेंडरी वॉल भी है, उसको फ्लोएम फाइबर्स के नाम से जानते हैं। अब सारे सेल्स का फंक्शन, सीव ट्यूब का function conduction of food, food, ठीक। कंपेनियन सेल का फंक्शन सीव ट्यूब को असिस्ट करना, क्यों? क्योंकि आप नोटिस कर रहे हैं सीव ट्यूब में ना यहाँ कहीं न्यूक्लियस नहीं है, बना ही नहीं है सीव ट्यूब के अंदर, है ही नहीं न्यूक्लियस। तो इस सीव ट्यूब का जो कमांडर है वो कंपेनियन सेल है। देखो कंपेनियन सेल में न्यूक्लियस बना हुआ है, राइट। तो कंपेनियन सेल सीव ट्यूब के फंक्शन को असिस्ट करती है। फ्लोएम पैरेन्काइमा फ्लोएम के लिए फूड स्टोर करती है और फ्लोएम फाइबर फ्लोएम को सपोर्ट करने का काम करता है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर थ्री है, ठीक है। एक डायग्राम बना हुआ है तो नोटिस करते हैं, आप देखिए यहाँ पे बीच में इंटरसेलुलर स्पेस नहीं बना हुआ है, यहाँ पे कोई खाली जगह दिखाई नहीं दे रही है, हर कॉर्नर का यही हाल। तो what type of the tissue it is? Collenchyma, क्योंकि नहीं होता उसमें गैप नहीं होता। कॉलेनकाइमा फर्क है, ये कॉलेनकाइमा है, क्लोरन नहीं है, दिस इज कॉलेनकाइमा, ठीक। अगला क्या कह रहे हैं, फिर कह रहे हैं वेयर इट इज सिचुएटेड, तो या तो पीटीओल यानी लीफ स्टॉक में होता है, है ना, या ये tissue hypodermis of dicot stem में भी पाया जाता है। अब इतना तो नहीं याद रहे शायद, लेकिन फिर भी पढ़ाना मेरा काम है। हाइपोडर्मिस ऑफ डाइकॉट स्टेम, ये लगा दिया हमने, hypodermis of dicot stem. Why this tissue is important, क्यों? मैकेनिकल सपोर्ट दे देगा भाई, इसलिए इंपॉर्टेंट है। मैकेनिकल सपोर्ट देगा, S U double P O R T, इसका आंसर लिखा। What will you find in this tissue? अरे भाई इसके कॉर्नर्स थिक हैं, तो यहाँ पे लिखना है corners are thick, corners are thick, खत्म, सिंपल। फिर कह रहे हैं व्हाट इज कॉम्प्लेक्स, ये कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू है ना, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू में आते हैं जाइलम और फ्लोएम, ये हो गया xylem and phloem. Differentiate between the xylem and phloem, कह रहे हैं इन दोनों में डिफरेंस बताइए। यकीन मान के चलिए कि ऐसा भी कोई क्वेश्चन फिलहाल तो लॉन्ग आंसर टाइप में नहीं आना कि जाइलम और फ्लोएम में डिफरेंस बताएं। अगर आए भी तो पहले तो फंक्शन के बेसिस पे बताइए। जाइलम को यहाँ लिख लेते हैं, फ्लोएम को यहाँ लिख लेते हैं। जाइलम का फंक्शन होता है कंडक्शन ऑफ वाटर, आपको वाटर लिखना है सिंबल के फॉर्म में नहीं। फ्लोएम क्या करेगा? फूड का कंडक्शन करेगा। फिर जाइलम में थ्री, तीन टिश्यू ऐसे होते हैं, तीन टिश्यूज ऐसे होते हैं, जैसे ट्रैकीड्स हो गए और वेसल हो गए और जाइलम फाइबर हो गए जो डेड है। तो जाइलम ऑलमोस्ट हम लोग इसको डेड टिश्यू डिक्लेयर करते हैं, ये डेड टिश्यू है। और फ्लोएम क्या है? ये लिविंग है, क्योंकि फ्लोएम फाइबर को छोड़कर बाकी सब लिविंग है। अब हम लोग आते हैं फिफ्थ पे, थोड़ा सा फिर हमें स्पेस की आवश्यकता है, चलते हैं। देखिए क्या कह रहे हैं आपसे? कह रहे हैं एक इन्होंने Diagram बना दिया, एक ये एरो Diagram बोलते हैं। कह रहे हैं plant टिश्यू, तो अगर यहाँ परमानेंट दिया है तो यहाँ पे क्या नहीं होगा, यहाँ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होगा, सिंपल सी बात है। ये हो गया मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक, ये लिख लेंगे हम यहाँ पे टिश्यू, ये हो गया यहाँ ए पे। अच्छा, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में देखिए बी सी और डी इन्होंने अब ए यहाँ लिख चुके थे इसलिए बी सी डी लिख रहे हैं, तो मैं आपको मिला देती हूँ। देखिए मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को आपने इस Diagram में अभी दिखाते हैं, यहाँ पे देखिए तीन पढ़ा, एक पढ़ा एपिकल मेरिस्टेम, दूसरा पढ़ा इंटरकैलरी मेरिस्टेम, तीसरा पढ़ा लेटरल मेरिस्टेम। बस यही बी सी और डी में सिंपली फिल कर देना है, वेरी इजी। तो इसको मैं सिर्फ एपिकल लिख ले रही हूँ, बी में एपिकल, सी में इंटरकैलरी में केवल इंटर, ये इंटरकैलरी लिख लिया है, C A L A R Y, meristem हो जाएगा। डी में हम लोग lateral, L A T E R A L, lateral meristem लिख लेते हैं, ठीक। अब परमानेंट टिश्यू में एक सिंपल हो गया तो नो डाउट ये जो ई होगा वो कॉम्प्लेक्स होगा, ये हमने कॉम्प्लेक्स लिख दिया। जो कॉम्प्लेक्स होगा तो ये क्या दिख रहा है, आई और जे, तो एक होगा जाइलम और दूसरा होगा पी एच फ्लोएम। और सिंपल में क्या होगा ये भी आपको पता है, यानी यहाँ हम लिखेंगे parenchyma, C H Y M A, यहाँ हम लिखेंगे कॉलेनकाइमा, कॉलेनकाइमा, और इसके लिए एच के लिए हम लिखेंगे स्क्लेरेनकाइमा, S C L E R E N C H Y M A. ये हो गए हमारे परमानेंट टिश्यू। चलिए अब आखिरी वाले पार्ट के क्वेश्चन में देख लेते हैं ये क्या-क्या पूछ रहे हैं। अब हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, राइट, यहाँ है। चलिए तो अभी हमें चाहिए थोड़ा सा स्पेस, चलो देखते हैं कहाँ है। क्या कह रहे हैं आपसे, कह रहे हैं कि स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम, क्या देना हमें, write the function and location, function बताना है। तो स्ट्रेटिफाइड तो सीधे सी बात है भाई, स्किन लगा लो, स्किन में स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम हो गई, लोकेशन हो गई है, ठीक। फंक्शन क्या, प्रोटेक्शन लगा लेते हैं, एक फंक्शन लिखना है तो स्किन का मेन फंक्शन तो प्रोटेक्शन हो गया, P R O T C T I O N. फिर कह रहे हैं ciliated columnar epithelium wind pipe में पाया जाता है, तो लोकेशन हो गया हमारा विंड पाइप, और दूसरा फंक्शन क्या हो गया, फंक्शन हो गया ट्रैप डस्ट, डस्ट को ट्रैप करेगा और साथ ही साथ जो एयर अंदर आ रही है उसको बहुत स्मूथली, अ, लंग्स के अंदर जाने देगा, ग्लैंडुलर एपिथेलियम। आइए लिख लेते हैं, सेलिवरी ग्लैंड में S A L I V A R Y, salivary glands में पाया जा रहा है ग्लैंडुलर एपिथेलियम। अब यहाँ अगर हमने सेलिवरी ग्लैंड्स लिखा है तो आपको लिखना है टू सिक्रेट सलाइवा, और अगर कोई और ग्लैंड लिख रहे हैं नहीं तो आप सीधे एंजाइम भी लिख सकते हैं। ग्लैंडुलर एपिथेलियम और भी उसमें पाया जाएगा, ग्लैंड्स में पाया जाएगा, ठीक है, जैसे पैंक्रियाटिक भी हो सकता है। अगला डी पे जाते हैं, स्क्वैमस एपिथेलियम। स्क्वैमस एपिथेलियम का रूप रंग ऐसा होता है, इरेगुलर होते हैं, फ्लैट होते हैं, कहीं कोई गैप नहीं होता। लोकेशन चाहिए, ब्लड वेसल में पाया जाता है, ब्लड वेसल में पाया जा रहा है, या स्किन की टॉप लेयर भी इसी की बनी हुई है। फंक्शन लीजिए, इसका मेन फंक्शन होता है प्रोटेक्शन। डिफ्यूज़न में भी हेल्प करता है ये, लेकिन इसका मेन फंक्शन है प्रोटेक्शन। उसके बाद कह रहे हैं क्यूबॉइडल एपिथेलियम। लीजिए भाई, क्यूबॉइडल एपिथेलियम कुछ ऐसा बना होता है। क्यू नहीं, क्यूबॉइडल पूछा है मैंने, कॉलमनर बना दिया। आइए चलिए फिर से क्यूबॉइडल पूछ रहा है। क्यूबॉइडल, ये क्यूबॉइडल देखिए, क्यूबॉइडल ऐसा होगा बेटा, क्यूब के जैसा। आप वो क्यूब वाला जो गेम खेलते हैं तो उसमें देखते हैं सारे के सारे जो ये पार्ट ऐसा ऐसा शेप होना चाहिए, ऐसा ऐसा, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब बराबर। इसको एक सेल का रूप दे दीजिए, न्यूक्लियस लगा दीजिए, कई सारे सेल्स बना देंगे तो वो ऐसे बन जाएगा, सिंपल ऐसे सेल्स बन जाएगा, है ना। अब ये क्यूबॉइडल एपिथेलियम कहाँ पाए जाते हैं? जहाँ सिक्रीशन हो रहा हो। क्यूबॉइडल सेल और कॉलमनर सेल्स मोस्टली ग्लैंड्स में पाए जाने वाले TISSUES हैं। अच्छा, अब अगर इसी तरीके से क्यूबॉइडल की जगह कॉलमनर सेल्स पूछें तो भी आप ग्लैंडुलर एपिथेलियम में इसको लिख सकते हैं। ग्लैंडुलर, ग्लैंडुलर सेल्स जब होंगी तो वहाँ पर ये पाई जाएंगे, यानी इनको भी हम यहाँ मेंशन कर सकते हैं। और अब मैंने आपको एक कोशिश की अपनी तरफ से टिश्यू का एक क्विक रिवीजन देने की, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। एक जेनरसिटी चाहिए आपकी तरफ से, पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी करें। मैं ऐसे ही अलग-अलग बोर्ड्स की बुक को पढ़कर क्वेश्चन निकाल कर आपके पास आती रहूँगी और क्वेश्चन को ऐसे ही सॉल्व करती रहूँगी। Thank you so much for watching. So thank you and bye bye.